जैसे चूना है मैथी हैं ऐसे ही अतने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी ओशन है उसका नाम है दाल चीनी बहुत ही अध्वत है यह दाल चीनी इतनी अच्छी ओशन है कि आप इसके वारे में भी हरान हो जाएंगे सुनकर दाल चीनी का पाउडर और मद दोनों मिला कर एक चम्मश मद दोनों मिला कर अगर कोई भी खाए तो ट्यूबर कुलोसिस माने टीबी अस्थमा ब्रॉंकियल अस्थमा और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से जादा शुरू होती है यह सब को ठीक करने की ताकत दाल चीनी में दम भरता है सास भरती है दस कदम भी चल नहीं सकते चले तो बैठना परता है इन सब की आउशनी दाल चीनी खाने का करीका डालचीनी का पाउडर बनाईए मद में मिलाके खाईए और अगर आप जेन जरम का पालन करते हैं तो मद नहीं खा सकते तो गोड में मिलाके खाई जितनी दालचीनी उतना ही दोनों को गरम पानी में भोल लिए पानी को की लिए ये दालचीनी गंभीर से गंभीर रोग में कामाती है आपको बहुत तेज भुखार आया उसमें दालचीनी कामाती है सर्दी जो काम होता है उसमें दालचीनी काम आती है वाइरल फीवर है उसमें दालचीनी काम आती है वेक्टिरियल फीवर है उसमें दालचीनी काम आती है शरीर को मोटापा बहुत हो गया है वजन कम करना है उसमें दालचीनी काम आती है शरीर को कभी भूखी लगती है उसमें मुझे अचान गाति हैं एक दंबारीक शरी है जिन बच्कों का उनको भी दान्चिन काम आदे है यह एक दान्चिनी टेई सुरूगों लौगत हों इस का है जो रसोई में जरूर करते है Cao कभी वे आप उसको उप्योग करेंगे भूखे एई मिबरीजाज अज़क 광ुत है कभी वी आप उसको उपית्योग करेंगे ढोका में ज़सर के लोकाने की उद्धार तो बहुत ही Âप्योग प्रौमान यह एक चम्ध दाजची में पाउडर, एक चम्ध मदाज़, पनोगकि मताज़ मेथि के साथ अगर मेथि यह तो इसकी जरूदत नहीं, यह खा रहे तो मेथि के जरूदत नहीं, एक बार मेदें अशदी खाये, जी बच्चों को मात्रा कम करें, आधा चम्मच काफ होता है बच्छों को बड़े लोगों को एक्षण में कि एलर्जी के लिए बैस्ट मेडिसीन दाल ची किसी भी तरह की अपको है शरीर में नियमित दाल जी नहीं खाई ये मद्मा मिला के मत नहीं खा सकते तो गुर्णा मिला के तीन से चार मेंने सब अलगी ठीक कर देते हैं सुबह के वाद था खाले को एसे विटी के लिए खारिया दाल चेए बहुत हथ खुदा था